हलो गाईज, वेलकब दो रियलकाफेक्स और कैसे आप सब लोगाईज, आज हम आपके सामने लाएं सबसे सस्ती मिट साइस SUV जो की CNG आप्शन के साथ भी आती है जो CNG गाड़ियों में आपकी प्रॉब्लम होती है इस गाड़ी में वो सारी प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाती है वो इस कार को थोड़ा special बनाती है तो यह है bunch pure variant यानि की इस कार का base variant तो आज की वीडियो में हम सब discuss करेंगे इस कार के बारे में ये सकार के pricing क्या है क्या specification इस कार में आती है और कौन-कौन से features इस pure variant में offer किये जाती है जो कि बात करें इस कार की pricing की तो ये कार आपको 7.9 lakh actual room cost करती है Delhi में इस की engine specification की तो इस कार में आपको 72 bhp की power और 103 nm का talk मिलता है जो कि on paper एक अच्छी power figure एक CNG कार का recording तो बात करते हैं इस कार की designing की तो front में आपको इसमें halogen का setup देखने को मिलेगा DRL इस वेरिंट में आफर नहीं किये जाते इसके अलावा आपको front में ही glossy black color की ग्रिल देखने को मिलेगी जिसमें सेंटर में टाटा की बैजिंग की गई हो यहां पर आपको एक try arrow pattern देखने को मिलता है नीचे की grill में भी try arrow का design आपको देखने को मिलेगा overall car का front look काफी अच्छा लगता है car का front fascia आपके hair gear से inspired है तो front look car का काफी अच्छा काफी muscular car लगती है देखने में proper SUV वाला फेल देती है यह car आपको अब चलते हैं car की side profile में देखते है side profile में आपको क्या offer किया जाते है so guys बात करो इस car की dimension की तो इस car में आपको 3827 mm की length मिलती है 1742 mm की width and 1615 mm की height wheelbase की अगर मैं बात करो तो इस car में आपको 2445 mm का wheelbase मिलता है and ground clearance इस car में आपको 187 mm की मिलती है बात करें इस car की tire profile की तो इस car में आपको 185 by 70r15 15 inch के tires आपको इसके pure variant में भी मिल जाते है मतला base variant से आपको 15 inch के tires दिये गए है जो कि एक अच्छी चीज है and proper full body gliding आपको इसके base variant से देखने को मिल जाती है इस कुछ इस तरीके से इसका side profile लगता है and इस car में आपको turn indicator over VM में दिये गए है जो कि एक अच्छी जीज है and आपको इसके door handle भी black color में मिलते है over VM and door handle आपको black color में इस पे देखने को मिलेगे कोई roof rails इस variant में offer नहीं की जाती and इस car का एक और अच्छा point है beside ये एक CNG vehicle है इस car में आपको ground cleaners में बिलकुल भी compromise नहीं किया गया same ground cleaners आपको इस car में offer की जाती है जो कि इसके petrol version में भी मिलती है बात करें आपको car की rear profile की तो rear profile में आपको hyalogen में ही tail lamp दिये गए है इसके अलावा आपको ICNG की बैजिंग यहां देखने को मिल जाएगी punch की बैजिंग यहां पर, tata की बैजिंग यहां पर and कोई wiper, defogger आपको इस variant में देखने को नहीं मिलता high mountain stop lamp की placement यहां है antenna आपको इस variant में कोई देखने को नहीं मिलता तो कोई भी कार आप इतना boot space offer नहीं करते हैं इसके लावा दो hooks आपको इसके boot में प्रोवाइड किये गए है जो 11 kg की capacity के है and इसमें आप अपना कोई भी समान hang कर सकते हो इसके अलावा यहां से आप मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको cylinder दो, twin cylinder आपको इसमें offer किया जाते है 30-30 liters की capacity के and अगर आपको spare tire access करना है तो उसके लिए आपको एक screw यहां पे दिया गया है जिसके थूँ आप अपना spare tire access कर सकते हो और spare tire की placement आपको नीचे दी गई है सबसे पहले मैं आपको इसका fuel light open करके दिखाता हूँ और दिखाता हूँ कि आप CNG कहां से refill करा सकते हो वैसे अगर CNG की बात करूँ ना तो इस कार में बहुत सारे safety features भी आ रहे है इस कार में आपको thermal incident protection, leak detection जिसे बहुत सारे safety features मिन ले वाने हैं तो safety में भी विल्कुल compromise नहीं किया गया सबस्क्राइब की से रिफिल होती है आपको यहां पर petrol और CNG दोनों के options दिए गए है इसके अलावा आप देख सकते हो यहां पर 30-30 water liter capacity के दो cylinders आपको इस कार में मिलते हैं अगर बात करों इस कार की mileage की तो जो company claim कर रही है company's की mileage 27 around claim कर रही है बट मेरे कॉनिंग रियल लाइफ में यह कार आपको 24-26 के बीच में कोई mileage निकाल के देगी जो की एक बहुत अच्छी mileage है चलिए अब देखते हैं कार का interior कैसा है जैसे अब देख यह कार में ड्यूल तोने नियूस किया थै एक ब्ल्क एंड जी किमिलत है। यह वेरिंट विलता है और अगर वेरिंट लोगे तो इसमें पोड़ाइशन कुछ अलग मिलेगा प्यार वेरिंट में आपको इन्फरिंट में सिस्टम नहीं प्रोवाइट किया जाता इसके अवर एसी वेंट्स में नहीं प्यानो ब्लैक कि फिनिशिंग यूज कि जो काफी लग रहा है इसके नीचे हैंब्रेक की प्लेश्मेंट की गई यहां पर आपको सौकेट दिया गया है तॉप वेरिंट में आपको यहां पर टाइप C का सपोर्ट देखने को मिल जाता है इसके अलावा दो कभोल्डर की प्लेश्मेंट यहां की गई है और सीट कमफर्ट की कि इसमें आपको थाय सपोर्ट इंचा देखने को मिल जाता है एजस्टेबल है लेत्र साट को पिलेंटे जाते हैं इसके अलावा मैणुला आ यहां दिया गया है यहां पेक माइक के ब्लेस्मेंट की गई है, द्राइवर साइड कार्ड होडल आपको देखने को मिल जाएगा, इसके अलावा आपको को पेसंजर साइड भी वैनेटी नहीं मिलता इस वेरेंट के अंदर, काफी सिंपल सोबर सा इंतिरियर लखा गया इस कार का जो हमेशा आप यहां देसे का जाएगा फिल जाता है है कोई उसके और भी कंट्रोल्स आपको स्टेरिंग में देखने को नहीं मिलेंगे सेंटर में नटा का बैजिंग आई इसके अलबह बेस वेरेंट में आपको दो ही पावर विंडो देखने को मिलती है एक अपनेगा तो मैन्वल ही रश हें आप जो मैंख कुए एक बात कि झाल हम य również मदे बात कनो इस पंट्च के बात करें ऌफ ही काथे हा beliefs तबात करें लग रूम की तब विन्टोप केो अच्छन हम अजिամ विन्टोप करने के सकता है अब दिन आपको यहां कोई फिख्री आप कोई अफिशक नहीं दिन बात करें हम बात करें हम की तो हम भी विछकुल ना बराबर है विल्कुल कम हम भै तो इसली बैठ सकता है अ अफिशूजू कि अपश्छा अप्शन बन जाता है यह कार अगर जो लोग C&G में कार ढूंड रहे हैं because अच्छी ground clearance के साथ साथ आपको एक SUV वाली fail भी इस car में आती है तो guys अगर आप भी एक car opt करना चाहते हो तो contact person की details में आपको description में दे दूगा आप उनसे contact कर सकते हो तो guys इस वीडियो में इतना ही मैं मिलता हूं आपसे next वीडियो में तब तक के लिए बाई